Hello everyone, welcome again to fine art study. आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे शुंग पीरियड के बारे में। जो शुंग काल है उसके टाइम पर जो कला है, जो स्तूप है, स्थापत्य कला है, मूर्ति कला है, वो कितना विकास हुआ, कैसी थी, क्या क्या उसमें जो चीज़ें हैं वो प्रसिद्ध है, तो वो सब आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे। इससे पहले हमने जो मौर्य काल है और उसमें हमने स्तूप वगैरह ये सब हमने पढ़ा था, तो अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा तो ज़रूर देखिएगा, जितने भी लोग तैयारी कर रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले जो बौद्ध, जैन और ब्राह्मण तीनों ही धर्म से संबंधित जो कलाकृतियां हैं वो हमें शुंग काल में देखने को मिलती हैं। यहाँ की हम भाषा की बात करें तो ये थी संस्कृत और लिपि इसकी ब्राह्मी लिपि हमें देखने को यहाँ पर मिलती है। शुंग के जो शासक थे वो ब्राह्मण, जो कट्टर ब्राह्मण थे वो थे, ठीक है। पुष्यमित्र शुंग द्वारा बृहदत्त की हत्या की गई थी, हमने मौर्य काल में पढ़ा था 185 ईसा पूर्व में। उसके बाद जो वासुदेव थे, वासुदेव कर्ण द्वारा देवभूति की हत्या की गई थी 73 ईसा पूर्व में। टेराकोटा में हमें, सॉरी, इसमें शुंग काल में हमें छोटी टेराकोटा छवियां, ठीक है, जो मिट्टी की मूर्तियां होती हैं वो, बड़ी पत्थर की मूर्तियां, भरहुत में स्तूप और सांची जैसे महान स्मारक स्तूप जो है वो हमें शुंग काल के दौरान देखने को मिलते हैं। पतंजलि के महाभाष्य की रचना भी इसी काल में हुई थी। मथुरा, बोधगया मूर्तिकला के इस काल के प्रमुख केंद्र थे। पुष्यमित्र शुंग इस राजवंश के प्रथम शासक थे। पुराणों में पुष्यमित्र शुंग को सेनानी कहा गया। तो कई बार ये ऐसे नाम पूछ लिए जाते हैं कि ठीक है कि किस शासक को कोई भी जैसे उपनाम होता है, कोई उनको उपाधि भी प्राप्त हुई होती है, तो ये कई बार आपसे पूछ लिया जाता है, तो ये आप याद रखिएगा। शुंग उज्जैन प्रदेश के थे, जहां इनके पूर्वज मौर्यों के प्रधानमंत्री और सेनापति थे। तो देखिए, शुंग शास शुंग साम्राज्य के शासकों की सूची है। तो बेसिकली ये आपको मतलब बहुत इनका रट्टा नहीं लगाना है, लेकिन कई बार जैसे पूछ लिया जाता है है ना कि संस्थापक कौन थे, या फिर जैसे कि पुष्यमित्र थे उनके बाद कौन से शासक हुए या उनके पुत्र कौन से थे, तो इस टाइप से, इसलिए आप एक बार इनको देख लीजिएगा। तो सबसे पहले पुष्यमित्र शुंग है, ये इन्होंने जो है बृहदत्त की हत्या की थी और उसके बाद इस साम्राज्य की इन्होंने इनके द्वारा स्थापना की गई थी। इसके बाद जो शासक थे वो थे अग्निमित्र शुंग। ये पुष्यमित्र के पुत्र थे और एक महान विजेता थे। फिर उसके बाद आ जाते हैं वसुज्येष्ठ शुंग, ये जो है ये अग्निमित्र के पुत्र थे। उसके बाद आ जाते हैं सम्राट वसुमित्र शुंग, ये वसु जो अग्निमित्र है उनके ही पुत्र थे।
उसके बाद देखिए अंद्रक शुंग, ठीक है, उसके बाद पुलिंदक शुंग, घोष शुंग, वज्रमित्र शुंग, भगभद्र शुंग और देवभूति शुंग। देवभूति जो है वो अंतिम शासक थे। शुंग सम्राटों में अंतिम देवभूति थे। इनके मंत्री वासुदेव कर्ण ने उनकी हत्या कर दी थी और कहा जाता है कि ये बहुत ही विलासी शासक थे। शुंग वंश का स्थान कण्वों ने ले लिया था। कण्व वंश जो है वो 73 ईसा पूर्व के आसपास शुंगों का उत्तराधिकारी बन गया था। इस काल में जो है वो प्रसिद्ध मूर्तिकला के नमूनों में सांची और भरहुत सबसे मेन थे, ठीक है। तो उन्हीं के बारे में अब हम आगे इस वीडियो में पढ़ेंगे। जो स्तूप होते हैं, स्तूप क्या होता है, जो मिट्टी का एक ढेर होता है, ठीक है, जो कि चिता पर बनाए जाते हैं, उन्हें स्तूप कहा जाता है। ये हमने पहले भी पढ़ा था। तो पहले जो है वो इन्हें मिट्टी का बनाया जाता था, लेकिन बाद में इनको ईंट और पत्थर की जो बड़ी-बड़ी शिलाएं आती हैं उनसे ढक दिया जाता था। भरहुत का जो स्तूप है वो ईंटों से ढका हुआ है, जिस पर चूने का लेप लगाया गया है। बेसिकली इसकी जो शेप होती है वो आप देखेंगे कि उल्टे जो कटोरा होता है उसके आकार की होती है। तो ये देखिए इस टाइप से ये जो उल्टा कटोरा होता है उसके आकार की इसकी शेप होती है। स्तूप के शीर्ष पर हर्मिका होती है और उसके ऊपर छत्रावली बनाई जाती है, ये आप देख रहे हैं, ठीक है। और एक सेकेंड, तो देखिए ये जो आप भाग जूम नहीं होता है इसमें, देखिए आपको ऊपर ये दिख रहा होगा, ठीक है, ये इस टाइप से, तो इसको बोलते हैं छत्रावली, ठीक है। तो ये नाम आप याद रखिएगा, ये कई बार पूछ लिया जाता है। उसके बाद आपको ये जो दिख रहा है एक स्क्वायर टाइप, इसको बोलते हैं हर्मिका, ठीक है। उसके बाद ये आपका एक जो उल्टे कटोरे का टाइप का है, ठीक है, इसे या तो प्रतिज्ञापक भी बोलते हैं या जो मेन स्तूप होता है ये वही होता है। उसके बाद इसके बाद आ जाता है, इसे बोलते हैं अंड। और इसके बाद ये जो है ये इसका बेस है, आधार जिसको बोला जाता है, ठीक है, आधार। ये जो आपको दिख रहे हैं ये पिलर है, ठीक है। तो इस टाइप से इसका जो पूरा आप स्ट्रक्चर होता है जिसे ये बनाए जाते हैं।
हर्मिका का जो अर्थ होता है अगर आपसे पूछ लिया जाए तो उसे बोलते हैं देवताओं का निवास स्थान या देवताओं का निवास इसे कहा जाता है। और स्तूप का जो गर्भ होता है उसमें एक मंजूसा और यो या फिर जो भी महापुरुष या जिनकी भी चिता पर वो बनाए जाते हैं तो उनके कुछ अवशेष उसमें रखे जाते हैं, जैसे कि हड्डी रख दिया, बाल रख दिया, उनके नाखून रख दिए। तो ये उनकी पवित्रता या फिर उनके आ, क्या बोले उनके साइन के तौर पर वहाँ पर रखे जाते थे, ठीक है। और जो वेदिका होती है उसकी रचना वृत्ताकार होती है, जो आधार होता है, ठीक है। तो मिट्टी के बड़े ढेर जो चिता के स्थान पर बनाए जाते हैं उन्हें स्तूप कहते हैं। इन्हें पत्थर और ईंट की शिलाओं से ढका जाता था। तो अब देखते हैं जो मेन स्तूप है सांची का स्तूप। ये जो वर्ल्ड फेमस है सांची का स्तूप, बहुत ही फेमस है। सांची एक बौद्ध परिसर है, वास्तुशिल्पीय शैली है इसकी, बौद्ध और बौद्ध धर्म से ये संबंधित है। मौर्य काल में ये बना था और शुंग काल में ये बना था, दोनों ही धर्मों से, दोनों ही कालों से ये संबंधित है, लेकिन इसका जो ज़्यादा विकास है वो शुंग काल में हमें देखने को मिलता है। सांची का जो स्तूप है उसके जो तोरण द्वार है वो शुंग काल के शुंग जो शैली है उसमें ज़्यादा बन ज़्यादा उनका विकास हुआ था। और शुंगकालीन मूर्तिकला के जो प्रधान नमूने हैं वो सांची के अशोककालीन विशाल स्तूप के चारों ओर की जो प्रदक्षिणा की दोहरी वेदिका और चारों दिशाओं के अलंकृत जो तोरण द्वार है वो शुंग काल की सबसे बड़ी विशेषता है। इसके केंद्र में एक अर्ध गोलाकार ईंट निर्मित ढांचा है जिसमें भगवान बुद्ध के कुछ अवशेष रखे गए हैं। इनके शिखर पर स्मारक को दिए गए ऊंचे सम्मान का प्रतीक रूपी एक छत्र है। इसका निर्माण कार्य अशोक की पत्नी महामाया ने महामाया सक्य कुमारी को सौंपा गया था, ऐसा माना जाता है, बहुत से विद्वान ये मानते हैं, ठीक है। नाम अगर आपसे पूछा जाएगा तो यही आता है कि सांची के स्तूप का निर्माण अशोक ने करवाया था, लेकिन कुछ बहुत से विद्वानों का मानना है कि इसका जो निर्माण कार्य है वो सम्राट अशोक की पत्नी के द्वारा करवाया गया था। तो इस टाइप से आपको ये देखने को मिलेगा। इसके लोकेशन की बात कर लें तो ये सांची में है, ठीक है, रायसेन ये डिस्ट्रिक्ट है और एमपी स्टेट में है ये। इसका निर्माण तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व अशोक द्वारा करवाया गया था। इसकी खोज इंपॉर्टेंट है, खोज आपसे पूछा जाए तो वो हो जाएगी जनरल टेलर के द्वारा की गई थी।
लाल बलुआ पत्थर से ये निर्मित है। 250 फुट ऊंची पहाड़ी पर ये स्थित है और इसकी जो ऊंचाई है वो 16.46 मीटर है और महान स्तूप का जो गुंबद, इसके व्यास की हम बात करें तो 120 फीट का है। इसमें टोटल तीन स्तूप हैं, जिनमें बीच वाला सबसे बड़ा है जिसे कि महास्तूप की संज्ञा भी दी गई है या फिर इसे महास्तूप कहा जाता है, और दो जो है वो छोटे स्तूप हैं। मौर्य काल में ईंटों का बना था और शुंग काल में पत्थर और लकड़ी के तोरण द्वार लगाए गए थे। इनमें प्रदक्षिणा, वेदिका और अलंकृत तोरण द्वार है। इसका मतलब है कि इसके चारों तरफ की जो वेदिका होती है, ठीक है, इसका जो तोरण द्वार, उसका जो द्वार होता है वो सब अलंकृत है। ठीक है, जैसे कि अभी मैंने आपको दिखाया, ये देखिए, अलंकृत का मतलब होता है कि इनके ऊपर नक्काशी की गई है, अलग-अलग चीजें यहाँ पर उकेरी गई है, जैसे कि बुद्ध के प्रतीक चिन्ह यहाँ पर उकेरे गए हैं, कोई जानवर के चित्र यहाँ पर उकेरे गए हैं, तो इस तरह से इनको अलंकृत किया गया है। इसकी हम शैली की बात करें तो देखिए यहाँ पर आपको इस टाइप से देखने को मिलेगा। ये कुछ चीजें हैं जो हम आगे पढ़ेंगे, आप एक बार इनकी फोटो देख लीजिए। इस टाइप से आपको जो छोटी-छोटी जो पिलर्स बनाए गए हैं, जो दीवारें बनाई गई हैं, जो गेट है, ठीक है, जो तोरण द्वार है, उनको अलंकृत किया गया है इस टाइप के चित्रों के साथ। जैसे कि हाथी का चित्र बनाया गया है, शेर का चित्र बनाया गया है। यहाँ पर जो फूल है, ठीक है, ये देखिए आप, फूलों की आकृति यहाँ पर बनाई गई है, ठीक है, किसी में हाफ फ्लावर है, किसी में फुल फ्लावर है। यहाँ पर एक युगल बनाया गया है, ठीक है, पक्षी बनाया गया है, हाथी बनाया गया है। यहाँ पर फूलों का देखिए डिजाइन अलग कर दिया गया है। तो इस टाइप से आपको अलग-अलग चीजें उन दीवारों पर, तोरण द्वारों पर सब पे आपको देखने को मिलेंगी। तोरण पर भगवान बुद्ध के जीवन संबंधी दृश्य और पूर्व जन्म की कथाओं का अंकन मिलता है, जो कि उभरी हुई प्रतिमाओं के रूप में है। जातक कथाएं, जातक कथाएं हम जानते हैं क्या होती हैं, जो भगवान बुद्ध की पूर्व जन्म की कथाएं होती हैं उन्हें जातक कथाएं कहा जाता है। तो भगवान बुद्ध के जन्म, जन्म से पहले की जितनी भी, जैसे कि मारा विजय हो गई, ठीक है, मैं फोटो लगाना यहाँ पर रह गया है, ठीक है, जैसे कि मारा विजय हो गया और ऐसे बहुत सी जातक कथाएं हैं, उनके चित्र आपको सांची के इस स्तूप में देखने को मिलेंगे। अलग-अलग पैनल में छोटे छोटे अलग-अलग जो पैनल बनाए हुए हैं उन पैनल में वहां पर अलग-अलग दृश्य अंकित किया गया है। सांची के तोरण में भगवान बुद्ध की मूर्तियों का अंकन नहीं है, लेकिन उनकी जातक कथाओं का अंकन देखने को मिलता है। बुद्ध के स्थान पर उनके प्रतीक चिन्हों का अंकन किया गया है, जैसे चरण चिन्ह, चरण चरण चिन्ह, कमल, पुष्प, छत्र, बोधि वृक्ष आदि। तो ये देखिए, अभी हमने देखा कि इस टाइप से उनका प्रतीक चिन्ह के रूप में जो उनका प्रयोग है वो किया गया है। हीनयान से ये संबंधित है।
जातक कथाएं तो वहाँ पर है ही बुद्ध से संबंधित, लेकिन कुछ अन्य आकृतियों की बात करें जो कि आकर्षण का केंद्र है तो उनमें आ जाती है त्रिभंगी आकृति में यक्षी, जो कि बहुत ही फेमस है। तो इस टाइप से कुछ आकृतियाँ वहाँ पर यक्षी की आकृति बनाई गई है। तो इनकी आकृति देखिए आप, इस टाइप से जो लहरात्मक या लयात्मक जिसे हम बोलते हैं, तो इस टाइप की इनकी आकृति है जो डांस करने की मुद्रा में होती है। तो इस आकृति को बोलते हैं त्रिभंगी, ठीक है। तो तिरछा खड़े होते हैं उसे त्रिभंगी आकृति बोला जाता है। तो ये भी हमें सांची में देखने को मिलती है। उसके बाद देखिए स्तूप नंबर एक जो है, स्तूप को ऊपर से चपटा कर दिया है, इसके ऊपर ताज लगा दिया गया है जिसे धर्म का प्रतीक माना गया है और इसके ऊपर कोई भी अलंकरण नहीं मिलता, ठीक है। उसके बाद आ जाता है स्तूप नंबर दो। ये आपका जो नॉर्थ गेट है, उत्तरी गेट है सांची का स्तूप, वहाँ का आपका ये दृश्य है। इसमें भी देखिए आप यहाँ पर हाथी बना हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर अलग-अलग मतलब जातक कथाओं की जो पूरी स्टोरी है वो वहाँ पर एज it is बनी हुई है। अलग-अलग पैनल में अलग-अलग कथाओं के जो चित्र हैं वो हमें देखने को मिलते हैं। उसके बाद आ जाता है स्तूप नंबर थर्ड, दक्षिण तोरण शेष है इसमें, जिसमें बडेरिया बनी हुई है और जिसके अंदर आपको बोने हाथी और सिंह, बोने बोने, फिर उसके बाद सिंह, हाथी, ये सब हमें वहां पर उत्कीर्ण मिलते हैं। मुख्य और सबसे पुराना प्रवेश द्वार माना गया है कौन सा? दक्षिण। और जो तोरण द्वार है उसमें मुख्य जो मूर्ति शिल्प है उनको जो है चार चार पांच उनकी कैटेगरी में डिवाइड कर दिया गया है। जैसे कि सबसे पहले तो आ जाता है जातक कथाएं, बुद्ध की जो पूर्व जन्म की कथाएं हैं। उसके बाद आ जाता है उनकी जो बुद्ध के जीवन की जो घटनाएं होती हैं, जैसे कौन कौन सी, जैसे कि उनका सबसे पहले जन्म हो गया, उसके बाद उनका जो उपदेश देना हो गया, ठीक है, उनको ज्ञान प्राप्ति हो गया, ज्ञान प्राप्ति को जैसे बोधि वृक्ष से दर्शा दिया, ठीक है, और इस टाइप से उसका फिर जो निर्वाण है वो हो गया। तो ये जितनी भी बुद्ध के जीवन की घटनाएं हैं उनको वहाँ पर दर्शाया गया है, ठीक है। जातक कथाएं दो हो गई। उसके बाद उनको अलंकरण और उनकी जो सज्जा है वो, और उसके बाद कुछ ऐतिहासिक दृश्य वहाँ पर दर्शाए गए हैं। और उसके साथ ही यहाँ पर देवताओं का, यक्ष यक्षिणियों का, जैसे कि अभी हमने देखा, ठीक है, कुछ वृक्षों का, पुष्प का, इन सब का अंकन वहाँ पर देखने को मिलता है। तो इस तरह से इनको पांच कैटेगरी में रखा जाता है। अगर आपसे कभी पूछ लिया जाए तो आप इजीली लिख सकते हैं कि इनको पांच कैटेगरी में वहाँ पर डिवाइड किया गया है।
सांची स्तूप को जो है यूनेस्को वैश्विक धरोहर स्थल में शामिल किया गया। कब किया गया? 1989 में। उसके साथ ही ये बहुत बड़ी उपलब्धि है कि इसे दो सौ रुपये के नोट पर बनाया गया। तो ये आप देख सकते हैं, ये दो सौ रुपये का नोट है, इसके ऊपर हमें सांची का स्तूप देखने को मिलता है। ठीक है, स्तूप के स्ट्रक्चर, ये स्ट्रक्चर हमने देख लिया स्तूप का। ये है अशोक के पिलर की बात करें, अशोक के जो पिलर हैं उसके, उसका क्या स्ट्रक्चर होता है वो हमने मौर्य काल में बहुत डिटेल में पढ़ा है। ठीक है, ये हमें, ये जो स्तूप है ये, ये हमें देखने को मिलता है सांची में। तो ये अशोककालीन पिलर्स हैं। तो पिलर्स क्या होते हैं, ठीक है, तो इसका एक छोटा सा देख लीजिए कि एकाशम पर, पत्थर से निर्मित होते हैं, यानी कि कोई एक ही पत्थर होता है उसी को जैसे जैसे लंबाई में काटा जाता है और इसके ऊपर कोई भी पशु आकृति होती है, होती भी है, जरूरी नहीं है सब में होती है। कुछ जो पिलर्स हैं जो वो जो कुछ पिलर्स ऐसे भी हैं जो कि पशु आकृति विहीन है, यानी उनमें पशु आकृति नहीं है, लेकिन मोस्टली में सभी में कोई ना कोई पशु आकृति बनी हुई है। ठीक है, ऊपर पशु आकृति होती है। फाहियान ने छह स्तंभों का वर्णन किया है, बहुत इंपॉर्टेंट है, एक बार पूछा गया था। फाहियान ने जो है वो छह स्तंभों का वर्णन किया है। पुरातत्वविद जॉन मार्शल के अनुसार शुंग शासन के समय तक्षशिला में बौद्ध प्रतिष्ठानों को कुछ क्षति होने के प्रमाण मिले हैं। तो कहा जाता है कि बुद्ध जो, जो, जो शुंग काल है उसमें तक्षशिला में जो बौद्ध धर्म के जितने भी प्रतिष्ठान थे, ठीक है, जो बौद्ध धर्म से संबंधित चीजें थी उनको, उनको क्षति पहुंचाई गई। हिया बौद्ध धर्म में धर्मचक्र का प्रतिनिधित्व करते हैं। ये हर पहिए के बीच जानवरों की नक्काशी है, जैसे कि एक बैल, एक घोड़ा, हाथी और एक शेर। जानवर ऐसे प्रतीत होते हैं मानो गति कर रहे हो। ये कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट है, आपको इनको ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत नहीं है, आप एक बार रीड आउट कर लेंगे, काफ़ी है। तो ये भी वहाँ के अलग-अलग पैनल पर कुछ चित्र बने हुए हैं। ठीक है, अब देख लेते हैं कुछ क्वेश्चन आंसर। एक सेकेंड, अच्छा इसमें आ, एक भरहुत का स्तूप देख लीजिए। तो ये देखिए भरहुत का स्तूप हमें कुछ इस टाइप से देखने को मिलता है, जो कि पूरी तरह से खंडित है। अब भरहुत का स्तूप भी ये शुंगकालीन है, मध्य प्रदेश के सतना जिले में हमें देखने को मिलता है। प्राचीन बौद्ध स्तूप कलाकृतियों और अन्य पुरातात्विक वस्तुओं के लिए ये प्रसिद्ध है। यहाँ पर बौद्ध स्तूप के भग्नावशेष प्राप्त हुए हैं, जिनका निर्माण भी अशोक के काल में हुआ था। अलेक्जेंडर कनिंघम के द्वारा इनकी खोज की गई थी 1873 में। खोज आप जरूर याद, एक तो उनका निर्माण कब और किसने करवाया, किस वो उसमें मीडियम में वो निर्मित है, यानी किस पत्थर से वो निर्मित है, और एक उनकी खोज किसने की। खोज का ईयर और नाम दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अलेक्जेंडर कनिंघम के द्वारा इनकी खोज की गई थी और सांची के स्तूप की खोज की गई थी जनरल टेलर के द्वारा। यहाँ की पुरातात्विक महत्व की वस्तुओं को कोलकाता के भारतीय संग्रहालय और प्रयागराज के संग्रहालय में रखा गया है। मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ठीक है। इसकी कुछ ज़्यादा वस्तुएं जो है वो कोलकाता के भारतीय संग्रहालय में रखी गई हैं। भारतीय संग्रहालय कहाँ पर है? ये कोलकाता में है। तो दो क्वेश्चन आपके यहाँ से तैयार होते हैं। इसके रेलिंग और प्रवेश द्वार ये दोनों कलकत्ता संग्रहालय में है। भरहुत के लाल पहाड़ी के ऊपरी चोटी के बलाल देव का चौदहवीं शताब्दी का प्रारंभिक लेख जो है वो देवनागरी लिपि में देखने को मिलता है। वर्तमान में भरहुत उजड़ चुका है। तो अभी मैंने बताया कि ये पूरी तरह से खंडित है और इसके जो पार्ट हैं वो अलग-अलग, जैसे छोटे-छोटे, जैसे रेलिंग हो गई, रेलिंग और इसका जो मेन गेट है वो आपको वहाँ पर मिल जाएगा, कलकत्ता संग्रहालय में मिल जाएगी। इसी तरह से इसके जो अलग पैनल हैं वो आपको प्रयागराज में मिल जाएंगे। तो इस तरह से इसके जो छोटे-छोटे पार्ट हैं वो अलग-अलग जगह पर रखे गए हैं। मानव रूप मानव रूप में प्रस्तुत नहीं बल्कि प्रतीकात्मक रूप में अंकन मिलता है, जिसे बुद्ध पाद भी कहा जाता है। तो अगेन वही कि यहाँ पर जो है सांची की तरह ही यहाँ पर भी बुद्ध का डायरेक्ट मानव रूप में अंकन ना करके प्रतीकात्मक रूप में अंकन किया गया है। तो ये लाइन इम्पोर्टेंट है, पूछा जाता है कि जो है कौन सा स्तूप है जो वर्तमान में हम बिल्कुल उजड़ चुका है। सांची स्तूप से संबंधित कुछ क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं। हर्मिका का क्या अर्थ होता है? तो मैंने अभी आपको बताया था कि हर्मिका का अर्थ होता है देवताओं का निवास स्थान। स्तूप की आकृति कैसी होती है? तो ये होती है उल्टे कटोरे के समान, इस टाइप से। सांची की कला को किसके समान माना गया है? तो लोक कला के समान। ये तो मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये सारे पीवाईक्यू हैं, याद रखिएगा। और ये क्वेश्चन सबसे ज्यादा पूछा जाता है। सांची स्तूप को यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर स्थल कब शामिल किया गया था? तो 1989 में इसे शामिल किया गया था। सांची की कला में आध्यात्मिकता और मौलिकता एक हो गई, यह कथन किसका था? तो ये कथन कहा गया था जॉन इरविन के द्वारा। सांची स्तूप किस नदी के किनारे है? तो सांची स्तूप जो है वो चंबल नदी के घाट के किनारे पर स्थित है। सांची को प्राचीन काल में किस नाम से जानते थे? ठीक है, तो सांची के बहुत से नाम है, जैसे काकनम, काकनाया, काकनवा, काकनाद बोटा और बोटा श्री पर्वत के नाम से सांची को जाना जाता था। ये बहुत मिलते जुलते से नाम है, तो आपको इजीली आपको ये याद हो जाएंगे। आपको बहुत एग्जैक्टली याद नहीं करना, आप इनको एक बार देख लोगे तो आपको पता चल जाएगा कि हाँ ये उसी का नाम है।
सांची स्तूप की खोज कब और किसने की थी? तो ये की थी जनरल टेलर के द्वारा। कब की गई थी? 1880 में, ठीक है, 1818 में ये खोज जो है वो की गई थी। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन है कि स्तूप का प्रतीक, जो स्तूप है वो किसका प्रतीक है? ठीक है, जो स्तूप का जो सिंबल है वो किसका प्रतीक है? तो स्तूप का जो आकार है वो मुकुटधारी बुद्ध को दर्शाता है, जो कि सिंहासन पर ध्यान मुद्रा में बैठे हैं। देखिए कोई भी चीज जो बनी है प्राचीन काल में वो ऐसे ही नहीं है कि कुछ भी मन में आया और वो बना दी, ऐसा नहीं है। कुछ भी चीज है उसको किसी ना किसी चीज से रिलेट करके बनाया गया है। अब जो स्तूप है उसको संज्ञा दी गई है भगवान बुद्ध की, कि जैसे कि भगवान बुद्ध, उनका जो आधार है वो उनका सिंहासन हो गया, और जो स्तूप है वो वहाँ पर बुद्ध बैठे हैं। तो इस टाइप से जो उनको एक सिंबलाइज किया गया है। तो स्तूप का आकार जो है वो मुकुटधारी बुद्ध को दर्शाता है और उनका सिंह सिंहासन पर ध्यान मुद्रा में बैठे हैं। उनका मुकुट शिखर के शीर्ष पर है, उनका सिर शिखर के आधार पर वर्गाकार है और उनका शरीर फूलदान के आकार का है। उनके पैर पर निचली छत की चार सीढ़ियां और आधार उनका सिंहासन है। ठीक है, I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा। जैसे इस टाइप से है, ठीक है, ये हमने पढ़ा था। और ये, ये जैसे उनका जो है ये उनका शरीर माना गया है, ठीक है, ये उनका मुकुट माना गया है, ठीक है, ये सिर माना गया है और ये उनका जो है वो सिंहासन माना गया है। तो इस टाइप से उनको संज्ञा दी गई है। तो ये हमारा यहाँ पर Shunga Period जो है वो समाप्त होता है। तो इसके ये हमारा यूनिट सेकंड का सेकंड पार्ट था। तो हमारी मौर्य काल और शुंग काल दोनों समाप्त हो चुके हैं। इसके बाद हम जो नेक्स्ट हमारा थर्ड टॉपिक रहेगा वो रहेगा कुषाण काल, ठीक है, जो गांधार शैली है, गांधार और मथुरा शैली है, तो वो हम पढ़ेंगे कुषाण काल के दौरान। तो नेक्स्ट वीडियो तक बने रहिए, आपको जल्द से जल्द आपको जो वीडियो है वो प्रोवाइड करवाई जाएंगी। जितने भी लोग E M R, D triple S B, K V S वगैरह की तैयारी कर रहे हैं उन्हें वीडियो ज़रूर सेंड कीजिएगा, बहुत हेल्पफुल होने वाला है। Thank you.